और 2020 में हमारी सरकार के द्वारह एक नारा दिया गया आत्मुनेर वर पढ़नेगा उससे पहले 18 में 19 में और इस सब लगतार दूसरी बात कुनाओं जितने के बाद और कह सकते हैं यह नारा और जोर सोर से पढ़ गया पहले भी था और जोर सोर से बढ़ गया कि आप अपने द स्टार्टप को प्रमोट किया गया इंटर्पर्णॉर्शिप को बिजनस को भर चीज अभी रीसिट में इस आप डूइंग बिजनस में उत्तरप्रदेश नंबर दो पे था और अंदरप्रदेश नंबर वन पे था मुझे यह समझ में नहीं यह डाटा कैसे आता है अब अगर मैं अब आपको शौक होगा हो सकता है यह गवर्मेंट के अगेंश चला जाए गवर्मेंट की फिलोसफी के सपोर्ट के देखो सपोर्ट एक अलग होता है अगर आप उन समस्याओं को नहीं सुल जा रहे हैं सुनना दरी की दरी रहे हैं website की रूप में मैंने लगबग हर website चेक की हुई है और मैं किसी सटिस्फाइब नहीं हुआ हूँ कि इस website के इस प्रोसीजर के थू जाओंगा तो मुझ जैसे व्यक्ति को मतलब मुझ जैसा व्यक्ति का आपको एक एक ग्जांपल देना जाता हूं वह व हुआ तो 5-10 लाक रुपए मिनिमाम अगर इतना भी चाहिए हो जो कि बहुत बेसिक आमाउंट है किसी भी स्टार्ट अपको 5-10 लाक रुपए सीड़ कम्पणियों को सीड़ांव कर में मिलती हैं क्यूंत हैं बड़ी इन्वेस्टर के लिए बहुत एक काटने ब़ाबर है लेकिन आगर आगर हो चाहता की मुझे कोई सेरकारी स्कीम के सेक्स है तो मैं कहां जाऊंगा किसी सरकारी website पर जाओंगा तो मुझे कई जगा यह देखने को मिला तो वहां पर एक option है ideation का बाकी सारे थोड़े से उससे mature stages है और उसके अलावा यह demands थी आपकी company होनी चाहिए चाहिए प्राइविट लिम्डर हो चाहिए पॉब्लिक चाहिए वह फाला ना दिमाना इतनी सारी formalities है चलो आप सब कुछ बहर के चले जाते हैं अब मुझे यह बताओ जो बंदा अभी अभी कॉलेज ग्रेडिवेटा कर हुआ है उसके दिमाग में काईडिया है वो पेपर पे लिख रहा है वो पहले company form करेगा लोन लेने के लिए दूसरी चीच आप कई तरीके के पेपर वर्क्स ऐसे मांग रहे हैं जो बिल्कुल इनिशल स्टेज पर होते नहीं है तिसरी चीज आप वीडियो के फॉर्म में और रिटेन फॉर्म में उसके आइडिया का पूरा प्रॉसर्स मांग रहे है मतलब आपके सामने एक्सपोज करके रखने कि उसका कॉंसेप्ट का एक यूथ जो जॉब गिवर बन सकता है जो एक इनोवेशन कर सकता है जो समाज में मदद कर सकता है नहीं तरीके की सर्विसेज प्रॉडाक्ट्स कुछ ना कुछ अविलेबल कराके जिसे इस ऑफ डूइंग बिजनस की रैंकिंग इंडिया की अप हो सकती है कोई ऐसी सुविदा लाने से तो क्या आपको नहीं लानी चाहिए और आप यह सोचते हैं कि हमने कागज पर तोतार लिया फंडिंग के लिए इंवेस्टर के पास जाएं या किसी गवर्मेंट के कह संक्षिन करता कि उसका यूजेज है उसको लाने के लिए आप डेवलपर के पास जाएंगे तो पैसा लाई है आप जिससे पैसा मांग रहे हैं और आप बनवाना चाहते हैं वह आप से पैसा मांग रहा है इस चक्रवियू में जो आप फसे हुए उससे निकालेगा कौन मु इस सब चीज़ें ट्राई करेंगे या कोई कॉंपटिशन करेक करना चाहेंगे या फिर कोई बिजनसी करना चाहेंगे यही सब चीज़ें करना चाहेंगे लेकिन अगर वो स्टार्ट अप या कोई बिजनस करना चाहरे हैं तो सबको फंड चाहिए इन्वेस्टर्स की कमी हम इनिशियल लेवल पर मैं जनता है से अगर वेराइटी की जनता है मेरे पास जो इनमें से कुछ लोग क्या पता इंवेस्टर हों किसी बहुत ऐसा पैसा हो कि वह थोड़ा पैसा लगा दे भविश्य में और अर्निंग के लिए तो मैं चाहता हूं अपनी डिटेल्स मुझे इं नसा प्लैटविर्म किसी की यह कभी किसी को पताने होता इस लिए सिर्फ मैंने अपने इस चैनल को इस पिल्ट फॉर्म को इस तरीके से इस वीडियो के माधिया मेरा कॉंसेप्ट है उसको मैं में स्ट्रीम में ला सकूं उसको मार्केट में ला सकूं जिससे हजारों लाखों लोगों की हेल्प हो सके भविश्य में भी आज और जनता से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप देख रहें आप इस समस्या से जूज रहें आप या फिर आपको मेरी समस्या समझ म आरी तो आप प्लीज इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें जितना हो सके शेयर करें दबा के क्योंकि आज आपने अगर इन समुद्दों पर अगर आवाज नहीं उठाई तो आपको उस बात का भी हक नहीं है कि आप हर बात पर क्रिटिसाइज करते रहें criticism से कभी कोई समस्या solve नहीं होती अगर आप solution देंगे आप help करेंगे हाथ बटाएंगे तभी कुछ ना कुछ होगा तभी बात आगे बढ़ेगे खेर अगर आप मेरी बात समझ रहे हैं तो आपको जरूर इस वीडियो को share करना चाहिए आपके पास कोई solution है तो आप जरूर कमेंट में बताइए चाहे कोई सरकारी website की link हो चाहे आप खुद वो solution हो फंड दे के या फिर आप वीडियो शेर करके जो माध्याम हो आप अपना योग जान दीजिए